हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में lalitnarayanmithilauniversity Part 1 Geography Subsidiary Rekha Guess paper का प्रैक्टिस करवाएंगे। आज के वीडियो में सेट 3 को शुरू करेंगे। तीसरा सेट, पहला और दूसरा सेट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो देखिए। प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में आपको 90 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आज के वीडियो में तीसरा सेट को शुरू करेंगे। तो तीसरा सेट का पहला क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। विश्व का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है। ऑप्शन ए हो जाएगा प्रशांत। किसने कहा था पर्वत के मूल होते हैं? तो ये जो है एयरी ने कहा था पर्वत के मूल होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैस वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में मौजूद है? नाइट्रोजन गैस, ऑप्शन सी हो जाएगा नाइट्रोजन। वह वायुमंडलीय परत जो मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है, क्षोभ मंडल। समुद्री नमक, पराग, राख, धुएं की कलीमा, महीन मिट्टी किससे संबंधित है? जलवाष्प से संबंधित है। निम्नलिखित में से कितनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा नगण्य हो जाती है? 120 किलोमीटर की ऊंचाई पर। निम्नलिखित में से कौन सी गैस सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है तथा पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी? Carbon dioxide. निम्न में से किस अक्षांश पर 21 जून को दोपहर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं? 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर। निम्न में से किन शहरों में दिन ज़्यादा लंबा होता है? चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ में जो है दिन ज़्यादा लंबा होता है। निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है? लंबी तरंगदैर्ध्य वाले स्थलीय, लंबी तरंगदैर्ध्य वाले स्थलीय विकिरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न पदों को उसके उचित विवरण के साथ मिलाइए। तो पहला देखिए, सूर्य, सूर्यातप, सूर्यातप जो हो जाएगा इसका आने वाली सौर विकिरण को सूर्यातप कहते हैं। इसके बाद दूसरा जो है एल्बिडो, एल्बिडो जो है किसी वस्तु के द्वारा परावर्तित दृश्य प्रकाश प्रतिशत को एल्बिडो कहते हैं। इसके बाद समताप रेखा, समान तापमान वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा को समताप रेखा कहते हैं। वार्षिक तापांतर, सबसे कोष्ण और सबसे शीत महीनों के मध्य तापमान का अंतर वार्षिक तापांतर कहलाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, पृथ्वी के विषुवत वृत्तीय क्षेत्रों की अपेक्षा उत्तरी गोलार्ध के उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों का तापमान अधिकतम होता है। इसका मुख्य कारण है, तो इसका कारण है उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में गर्मी के दिनों की लंबाई विषुवतीय क्षेत्रों से ज़्यादा होती है।
यदि धरातल पर वायुदाब एक हज़ार मिलीबार है तो धरातल से एक किलोमीटर की ऊंचाई पर वायुदाब कितना होगा? नौ सौ मिलीबार। अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र प्रायः कहाँ होता है? विषुवत वृत्त के निकट। उत्तरी गोलार्ध में निम्न वायु दाब के चारों तरफ पवनों की दिशा क्या होगी? समदाब रेखाओं के समानांतर। वायु राशियों के निर्माण के उद्गम क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? विषुवतीय वन। मानव के लिए वायुमंडल का सबसे महत्वपूर्ण घटक निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑक्सीजन। ऑप्शन जो है डी हो जाएगा ऑक्सीजन। दोस्तों इस वीडियो में आपको डिटेल में इसलिए नहीं बताया जा रहा है, नहीं तो वीडियो लेंदी हो जाएगा। और हमारा टारगेट है कि कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवा दिया जाए। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वीडियो अपलोड है, वो वीडियो आप डिटेल में पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह प्रक्रिया कौन सी है जिसके द्वारा जल द्रव्य से गैस में बदल जाता है? वाष्पीकरण। वाष्पीकरण की प्रक्रिया से जल जो है द्रव से गैस में परिवर्तित हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा वायु की उस उस दशा को दर्शाता है जिसमें नमी उसकी पूरी क्षमता के अनुरूप होती है? निरपेक्ष आर्द्रता। निम्नलिखित प्रकार के बादलों में से आकाश में सबसे ऊंचा बादल कौन सा है? पक्षाभ। ऑप्शन ए हो जाएगा पक्षाभ बादल। कोपेन के ए प्रकार की जलवायु के लिए निम्न में से कौन सी दशा अर्धक है? तो सभी महीनों में उच्च वर्षा। जलवायु के वर्गीकरण से संबंधित कोपेन की पद्धति को व्यक्त किया जा सकता है अनुभविक द्वारा। ऑप्शन डी हो जाएगा अनुभविक। निम्नलिखित में से कौन सा साल विश्व का सबसे गर्म साल माना गया है? उन्नीस सौ अंठानवे। नीचे लिखे चार जलवायु के समूहों में से कौन आर्द्र दशाओं को प्रदर्शित करता है? ए बी सी ई। भारतीय प्रायद्वीप के अधिकतर भागों को कोपेन की पद्धति के अनुसार वर्गीकृत किया जाएगा। ए एम में ऑप्शन जो है डी हो जाएगा ए एम। तापमान की विलोमता आदर्श रूप में कहाँ मिलती है? पहाड़ी क्षेत्र में। किसके क्षेत्र में निम्न वायु दाब पाया जाता है? चक्रवात क्षेत्र में। निम्नांकित में कौन यूरोप की ओर चलने वाला स्थानीय पवन है? सिरक्को। सिरक्को जो है यूरोप की ओर चलने वाला स्थानीय पवन है। स्थानीय पवनों में कौन दक्षिणी यूरोप में पाया जाता है? चिनुक। चिनुक हवाएं जो है दक्षिणी यूरोप में पाया जाता है। पवन का वेग किस यंत्र से मापा जाता है? कमरूनी कमरूनीमोमीटर कमरूनीमोमीटर से मापा जाता है।
मानसून पवन के प्रभाव में कौन नहीं आता? दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। कौन आरोही पवन है? घाटी समीर। घाटी समीर जो है आरोही पवन है। पृथ्वी पर आने वाली ऊर्जा कहलाती है सौर्यामित ताप। ऑप्शन बी हो जाएगा सौर्यामित ताप। सर्वाधिक सौर्यामित ताप कहाँ होता है? विषुवत रेखा पर। सर्वाधिक तापमान कब अंकित किया जाता है? शाम चार बजे। ऑप्शन जो है इसका डी हो जाएगा अपराह्न चार बजे। सूर्य की किरणों को धरातल पर पहुंचने में कितना समय लगता है? आठ मिनट, आठ मिनट के आसपास। तो ऑप्शन सी हो जाएगा लगभग आठ आठ मिनट। सूर्य द्वारा विकिरित कुल ताप का कितना प्रतिशत पृथ्वी के धरातल तक पहुंचता है? चालीस। ये जो है कितना प्रतिशत पहुंचता है? तो इसका जो राइट आंसर है इनमें कोई नहीं, ऑप्शन डी हो जाएगा। विषुवतीय प्रदेश का औसत वार्षिक तापमान कितना है? सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। तापमान की विलोमता आदर्श रूप में कहाँ मिलती है? पहाड़ी क्षेत्र में। उच्च दबाव वाली हवाएं जो केंद्र से बाहर की ओर चलती है उसे क्या कहते हैं? प्रति चक्रवात कहलाता है। किसी स्थान विशेष की वर्षा निर्भर होती है पर्वतों की दिशा पर। गर्म जल नम वायु ठंडी वायु से संपर्क करती है। गर्म जल नम वायु ठंडी वायु से संपर्क करती है तो जलवाष्प वायु में तैरते कणों पर मिलते हैं, इसे कहते हैं, इसे कोहरा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, वायु में स्थित नमी के अंश को कहते हैं आर्द्रता। गरजते चालीसा किसे कहते हैं? पछुआ पवन को। भूमध्यरेखीय प्रदेशों में होने वाली वर्षा किस प्रकार की है? संवहनीय वर्षा। टाइफून नामक चक्रवात से निम्नलिखित कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? चीन सागर। चक्रवातों की उत्पत्ति से संबंधित ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? जे बर्कनीज। चक्रवात की आंख की सर्वप्रमुख विशेषता क्या है? स्वच्छ नीला आकाश। चक्रवातों की मुख्य विशेषता है केंद्र में निम्न वायु दाब एवं बाहर की ओर वायु दाब का बढ़ना। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का व्यास होता है तीन सौ से चार सौ पचास किलोमीटर। आइसोस्टेसी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? डटन ने। ऑप्शन ए हो जाएगा डटन। समस्थिति के सिद्धांत को समझाने के लिए किस विद्वान ने पारा भरे बर्तन में विभिन्न धातुओं के टुकड़ों की मदद ली? पराट। ऑप्शन जो है बी राइट आंसर हो जाएगा पराट ने। विश्व में सघनतम रेल रेल जाल किस महाद्वीप में है? तो रेल जाल जो सबसे यूरोप में है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका यूरोप।
दैनिक आवागमन की रेलें निम्न में से किस देश में अधिक लोकप्रिय है? तो ब्रिटेन में भी है, जापान में भी और भारत में भी, तो ऑप्शन डी हो जाएगा सभी। यूरोप में रेल मार्ग की लंबाई लगभग कितना है? चार लाख चालीस हज़ार किलोमीटर। अफ्रीका में रेल मार्ग की लंबाई कितनी है? चालीस हज़ार किलोमीटर। विश्व की कुल मोटर वाहन चलाने योग्य सड़कों की लंबाई कितनी है? 150 लाख किलोमीटर। भारत का सबसे लंबा महामार्ग है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात। परिवहन का सबसे तीव्र किंतु सबसे महंगा साधन क्या है? वायुयान। वायुमार्ग के नोडीय बिंदु कौन है? तो वायु मार्ग के नोडीय बिंदु न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस ये सभी हैं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, तरल पदार्थों के परिवहन के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? पाइप लाइनों का प्रयोग किया जाता है। निम्न में से कौन सा भू उपयोग संवर्ग नहीं है? कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। पिछले चालीस वर्षों में वनों का अनुपात बढ़ने का निम्न में से कौन सा कारण है? वनीकरण के विस्तृत व सक्षम प्रयास। निम्न में से कौन सा सिंचित क्षेत्रों में भूनिम्नीकरण का मुख्य प्रकार है? अवनालिका अपरदन। शुष्क कृषि में निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती? ज्वार। निम्न में से कौन से देशों में गेहूं व चावल की अधिक उत्पादकता की किस्में विकसित की गई थी? मैक्सिको और फिलीपींस में। किस प्रकार के संसाधनों का पुनरुत्थापन पुनरुत्थाप पुनरुत्थापन नहीं किया जा सकता? अनवीकरणीय संसाधन। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जलवायु आदि किस प्रकार के संसाधन हैं? असमाप्त असमाप्ति संसाधन है। किस देश में संसाधन अधिक तथा प्रौद्योगिक विकास कम है? भारत में। किस देश में संसाधन कम तथा विकास अधिक है? जापान में। नियोजित तरीके से संसाधनों का उपयोग क्या कहलाता है? संसाधन संरक्षण। समस्थिति के सिद्धांत के परीक्षण में जॉर्ज एयरी ने किस पदार्थ से बने बने समान घनत्व वाले टुकड़ों की मदद ली थी? लकड़ी के। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्फ के टुकड़े का नौ बाई दस भाग जल में डूबा रहता है तथा एक एक भाग एक बाई दस भाग जल के ऊपर निकला रहता है। यह बताता है कि द्रव में डूबी हुई वस्तु अपने नीचे के द्रव्यमान के बराबर ही द्रव्यमान को हटाती है। यह सिद्धांत समस्थिति के विषय में क्या बताता है? सियाल सीमा पर तैर रहा है।
सन अठारह सौ उनसठ में गंगा सिंधु मैदान में अक्षांशों का सही निर्धारण करने के लिए जो भूगणितीय सर्वेक्षण किया गया उसमें दो पर दो स्थान चुने गए। वे दो स्थान जो कौन से थे? कल्याण एवं कल्याणपुर। तैराव का नियम भी संतुलन सिद्धांत में स्पष्ट किया जा सकता है। यह मत किसने प्रतिपादित किया? बोबी के द्वारा। गुटेनबर्ग के अनुसार सियाल का घनत्व कितना है? दो पॉइंट सात पाँच से दो पॉइंट नौ। निम्नांकित में से किस विद्वान का संबंध प्लेट टेक्टोनिक्स सिद्धांत के प्रतिपादन से है? टूजो विल्सन का। किन विद्वानों ने प्लेट विवर्तन सिद्धांत के आधार पर जापानी द्वीपीय चाप की उत्पत्ति समझाई है? डेवे तथा बर्ड। डब्ल्यू जे मॉर्गन ने पृथ्वी पर कुल कितने प्रमुख प्लेटें बताई हैं? चौदह। क्वेश्चन नंबर अस्सी, प्लेट सीमाओं पर भूकंपों के क्षेत्र होने का पता किसने लगाया था? ह्यूगो बेनियोफ। सुपर महाद्वीप को किस नाम से संबोधित किया जाता है? पैजिया के नाम से। निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक प्राचीन पर्वतीकरण है? प्री कैम्ब्रियन। मोहो विषम विन्यास की गहराई कितनी है? भूपर्पटी के नीचे तीस से पचास किलोमीटर मध्य। दुर्बलता मंडल धरातल से लगभग तीन तीस से पचास किलोमीटर की गहराई तक के क्षेत्र में क्या होता है? भूकंपीय तरंगें बहुत धीमी गति से चलती है। अफ्रीकन और यूरोपियन प्लेटों के टकराने से किस पर्वत की उत्पत्ति हुई है? आल्प्स पर्वत की। ऑप्शन डी हो जाएगा आल्प्स। यूरेशियन एवं भारतीय प्लेटों के टकराने से किस पर्वत का निर्माण हुआ है? इंडीज पर्वत का निर्माण हुआ है। जिन प्लेट किनारों के सहारे से पृथ्वी के अंदर से तप्त तरल मैग्मा ऊपर निकलता है उन्हें कहते हैं, उन्हें रचनात्मक प्लेट किनारा कहलाता है। मोरियाना ट्रेंच कहाँ स्थित है? मोरियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में स्थित है। पर्वतों का निर्माण किस प्लेट किनारे के सहारे होता है? विनाशात्मक प्लेट किनारा। अवशिष्ट चुंबकत्व का मापन किस यंत्र के द्वारा किया जाता है? मैग्नेटोमीटर के द्वारा। ऑप्शन बी हो जाएगा मैग्नेटोमीटर। तो दोस्तों आज की वीडियो में तीसरा सेट कंप्लीट हो गया। पहला और दूसरा सेट पहले कंप्लीट करा दिया गया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो देखिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मैं जब इस प्रकार का वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है या किसी क्वेश्चन का आंसर बाय मिस्टेक मेरे से गलत हो गया है तो कमेंट करके बताइए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।